तो दोस्तों आज हम बातचीत करने वाले Fullerton India insta personal loan के बारे में, जहां पर आपको लोन कैसे लेना है, उसका प्रोसेस क्या रहेगा, उसका टेन्योर क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें को यहां पर आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं इस वीडियो के अंतर्गत। ये जो कंपनी है fullerton india, जो एक एनबीएफसी कंपनी है, जहां पर आपको पचास हजार से लेके पच्चीस लाख तक का लोन प्रोवाइड किया जाता है मिनिमम डॉक्यूमेंट के साथ। तो चलो इसके बारे में हम स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो सबसे पहले लोन जो कंपनी है पचास हजार से लेकर पच्चीस लाख का देती है। प्रोसेसिंग फीस जो है जीरो परसेंट से लेकर सिक्स परसेंट तक लेता है। और लोन टेन्योर की बात करें तो बारह मंथ से लेकर साठ मंथ तक के लिए। और डॉक्यूमेंट बात करें तो यहाँ पर आपको KYC documentation, PAN card, valid address proof, employment details proof, salary slip तीन मंथ के लिए। ये सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको लोन के लिए लगने वाले। ये जो कंपनी है अलग अलग लोन के टाइप के लोन देती है, जैसे कि मेडिकल लोन, वेडिंग लोन। इस जो एप्लीकेशन की बात करें तो अगर आपको कुछ इस, इसके रिलेटेड इशू है तो यहाँ पर आपको नमस्ते at Fullerton India dot com इस ईमेल एड्रेस पर ईमेल कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर भी मौजूद है, जहाँ पर आपको नाइन एम से लेकर सेवन पी एम तक संडे छोड़ के और पब्लिक हॉलीडे छोड़ के कॉल कर सकते हो। और इस एप्लीकेशन रिव्यू की रेटिंग की बात करें तो इस एप्लीकेशन का रेटिंग 3.4 है। करीबन 4000 लोगों ने इस एप्लीकेशन का रिव्यू किया है और एक दस लाख लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं। तो देखा जाए तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, एप्लीकेशन नाम है fullerton india, जिसके अंदर आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है और ओपन करना है। जैसे ही ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग को अलाउ करना है। जैसे ही अलाउ करोगे तो यहाँ पर आपको देख सकते हो one stop solution for all your credit. और ये जो प्रोसेस रहने वाला है डिजिटल एंड पेपरलेस प्रोसेस रहने वाला है। और यहाँ पर आपको जो कस्टमर सपोर्ट भी यहाँ पर आपको अच्छा खासा मिल जाता है। तो चलो सिंपली यहाँ पर गेट स्टार्टेड ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली Personal Loan ऑप्शन पर क्लिक करना है, जहां पर आपको यहाँ पर आपको Personal Loan दिया जाता है। तो सिंपली प्रोसीड करने के बाद इस पेज पर आओगे। अगर आप सैलरी एम्प्लॉय तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन के माध्यम से यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए सिंपली मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको वेरीफाई करना है। जैसे ओटीपी वेरीफाई हो जाता है तो यहाँ पर आपको सेकंड स्टेप पर आ जाते हो, जहां पर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन भरना होता है। बेसिक इन्फॉर्मेशन के अंदर सबसे पहले आपको एज पर नेम डालना है, उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, उसके बाद करंट एड्रेस पिन कोड डालना है, नेट मंथली इनकम, उसका करंट कोई ईएमआई चल रहा है आपका वो डालना है, आपका सैलरी किस अकाउंट में आ जाता है, जैसे कि बैंक का क्रेडिट हो जाता है या कैश में मिलता है, तो ये दोनों में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको simply unlock your offer option पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑफर दिखाई देगा कि आप कितने लोन के लिए एलिजिबल हो, हो चुके हो और ये लोन जो आपको मिलने वाला है कितने मंथ के लिए मिलने वाला है। आपको यहाँ पर सिंपली सेलेक्ट करना होता है कि आपको ये लोन जो है बारह मंथ के लिए चाहिए, चौबीस मंथ के लिए चाहिए, थर्टी सिक्स मंथ के लिए या फोर्टी एट मंथ और सिक्सटीन मंथ के लिए चाहिए। तो आप सिंपली यहाँ पर आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप अमाउंट सेलेक्ट कर सकते हैं और साथ में यहाँ पर आपको टेन्योर भी सेलेक्ट कर सकते हैं आपके हिसाब से। तो सिंपली यहाँ पर आपको गो अहेड ऑप्शन पर क्लिक करना है और आगे वाला प्रोसेस को आपको फॉलो करना है।
उसके बाद प्रोसीड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाता है और साथ में यहाँ पर आपको सारी डिटेल दिखाई देते हैं, जैसे कि आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन, उसके अंदर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना है, जैसे कि marriage status, qualification, personal email address, current address, permanent address. उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेइंग सन्स, मतलब कितने साल से आप उस जगह पर रहते हो, उसके बाद पैन कार्ड नंबर और आपका रेसिडेंशियल टाइप किस प्रकार का है, खुद का है, रेंट से वगैरह वगैरह, सारी डिटेल्स को यहाँ पर भर के सेव एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे सेव एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको आपका प्रोफेशनल डिटेल्स भरना है, जैसे कि आप किस कंपनी में काम करते हो, सैलरी एम्प्लॉय हो तो। उसके बाद यहाँ पर आपको आपका ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट करना है, करंट एड्रेस डालना है कंपनी का, ऑफिशियल ईमेल एड्रेस डालना है और यहाँ पर आपको कितने साल से उस कंपनी में काम कर रहे हो या जॉब कर रहे हो, और उसके बाद, उसके बाद सेव एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे सेव एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो आपका जो एलिजिबल हो जाते हो वो ऑफर यहाँ पर आपको दिखाई देगा। ऑफर दिखाने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं, जैसे कि photo, identity proof, as a PAN card, driving licence, address proof के लिए इलेक्ट्रिसिटी बिल या पासपोर्ट दे सकते हो, और यहाँ पर लेटेस्ट सैलरी स्लिप और यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट, ये सारी डिटेल्स को यहाँ पर आपको भरना होता है। जहाँ पर आपको लोन 12 मंथ से लेकर मैक्सिमम 60 मंथ तक लोन दिया जाता है। और एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो इलेवन, इलेवन पॉइंट नाइन्टी नाइन से लेके मैक्सिमम 23.99% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको पे करना होता है। तो इतनी सारी एलिजिबिलिटी है। तो इस तरीके से आपको इस Fullerton India loan के लिए अप्लाई करना है, जहां पर आपको मिनिमम डॉक्यूमेंट के साथ यहां पर आप लोन एलिजिबल हो जाती है और आसानी से यहां पर आपको लोन प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।